Hello everyone, welcome back to my channel. So I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और आप अपनी और अपने फैमिली की केयर भी बहुत अच्छे से कर रहे होगे। सो, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप कैसे Bentham and hooker को बहुत ही ईजिली याद कर सकते हो with in a मिनट। Okay, अगर आप इसको याद करते हो जिस तरीके से मैं बताती हूँ तो आप इतना मतलब आप मेरे से प्रॉमिस ले लो ना कि आपको दो दिन नहीं लगेंगे और आप Bentham and hooker का पूरा क्लासिफिकेशन जितना आपके bsc2ndyear में पूछा जाता है आप उतना याद कर लोगे। Because as you all know कि ये Bentham and hooker का क्लासिफिकेशन बहुत डिफ़िकल्ट होता है बहुत सारे बच्चों के लिए। एंड येस, ये इतना सारा कॉम्प्लिकेशन से भरा होता है कि इसको इसको याद करने में भी डर लगता है। बट because कि मुझे ट्रिक बनाना अच्छा लगता है and I am not your teacher, I am like you, तो प्लीज़ आप लोग मैम मत बोला करो, दी बोल दिया करो या फिर नाम से बोल दिया करो, बट मैम नहीं, because कि मैं खुद भी अभी एक स्टूडेंट हूँ। मैं बस ये शेयर करती हूँ जो खुद के लिए ट्रिक बनाती हूँ वही आप लोगों के साथ भी शेयर कर देती हूँ। ओके, सो इस वीडियो में मैं आप लोगों को Bentham and hooker के पूरे क्लासिफिकेशन को याद करा दूंगी विद इन अ मिनट, और ये मेरा प्रॉमिस है आपसे। तो सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे ये बोलना चाहूँगी, रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, because मैं आगे भी आप लोगों की जो पढ़ाई है उसे बहुत ईजी करने के लिए बहुत सारे ट्रिक बनाती रहूँगी। ओके, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अगर आपको अच्छी लगेगी तो लाइक ज़रूर करिएगा। सो, इस वीडियो में सबसे पहले हम लोग Bentham and hooker के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, then हम लोग क्लासिफिकेशन पर जाएंगे। ओके, सो सबसे पहले Bentham and hooker, ओके, ये दो नाम जो हैं ये अलग-अलग नेम हैं, आप लोगों को एंड बीच में लगा है तो पता ही चल रहा है, बट इसका फुल नेम क्या है मैं ये आपको बताती हूँ। George Bentham and Joseph Dalton Hooker, ये दो लोग थे जिन्होंने ये क्लासिफिकेशन दिया था। ठीक है, ये सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन किसने दिया था? George Bentham and Joseph Dalton Hooker ने। और ये दोनों ही बहुत ही पॉपुलर इंग्लिश टैक्सोनॉमिस्ट थे। अब टैक्सोनॉमी में ही आप ये पढ़ रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है कि एक टैक्सोनॉमिस्ट ने ही ये क्लासिफिकेशन दिया होगा। तो ये दोनों लोग ही बहुत ही पॉपुलर इंग्लिश टैक्सोनॉमिस्ट थे और ये कहाँ पर काम करते थे? रॉयल बॉटनिकल गार्डन में। ठीक है, और रॉयल बॉटनिकल गार्डन कहाँ है? कीव में है। और कीव कहाँ है? इंग्लैंड में है। तो ये लाइन आपको क्लियर हो गई। नाउ इन दोनों लोगों ने एक बुक लिखी थी जिसका नाम था जेनेरा प्लांटेरम। ओके, तो ये जो बुक थी उसको इन लोगों ने पब्लिश किया था थ्री वॉल्यूम में, और वो थ्री वॉल्यूम ऑल किस पे लिखा हुआ था? नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। जो Bentham and Hooker system of classification है उसे ही नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन कहते हैं। तो नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन कहाँ लिखा गया था?
जेनरा प्लांटेरम के बुक में। और जेनरा प्लांटेरम बुक किसने लिखा था? George Bentham and Joseph Dalton Hooker ने। ओके, तो ये भी आपको क्लियर हो गया। नाउ अब बात आती है कि आखिर ये जो क्लासिफिकेशन है वो इतना पॉपुलर क्यों हुआ, ठीक है, इसकी पॉपुलैरिटी कब बढ़ी। तो ये जो क्लासिफिकेशन है वो पॉपुलर इसलिए हुआ क्योंकि जो इसके की कैरेक्टर थे वो बहुत ही क्लियर थे और इनके जो की कैरेक्टर जो भी बताए गए थे उससे आप किसी भी फैमिली को बहुत ही ईजिली पता लगा सकते हो कि कौन सा प्लांट किस फैमिली से बिलोंग करता है। ओके, तो because of a very clear key character Bentham and Hooker का जो क्लासिफिकेशन था वो बहुत ही एक पॉपुलर क्लासिफिकेशन बन गया था। ओके, नाउ जो Bentham and Hooker classification जो है उसको सबसे पहले Bentham and Hooker ने फेनेरोगेमिया, ओके, तो आप जानते होंगे कि क्रिप्टोगेमिया एंड फेनेरोगेमिया होते हैं, और अगर आपको प्लीज़ टर्म्स जानने हैं ना तो वो कमेंट करना, मैं टर्म्स की अलग वीडियो बना दूंगी, क्योंकि अगर मैं आपको अभी सारे टर्म्स बताने लगूंगी ना तो वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाएगी और मैं खुद भी पर्सनली वीडियो बड़ी नहीं बनाना चाहती हूँ because last तक बोर होने लगता है। ओके, सो मैं प्योर टर्म बोलूँगी, आप लोगों को उसका मीनिंग अगर पता है तो ठीक है, नहीं है तो कमेंट सेक्शन है, आप ज़रूर हमसे पूछिए। Okay, so Bentham and Hooker plant kingdom को आप लोग पहले से ये चीज़ जानते हो कि प्लांट किंगडम दो क्लासिफिकेशन में बटा हुआ है, एक है क्रिप्टोगैमिया एंड एक है फेनेरोगेमिया। तो जो Bentham and Hooker थे उन्होंने फेनेरोगेमिया जो है उसे क्लासिफाइड किया था। ओके, तो नाउ अब मैं आपको Bentham and Hooker classification का आउटलाइन बता देती हूँ कि actually what is Bentham and Hooker classification. तो फेनेरोगेमिया को Bentham and Hooker ने तीन क्लासेस में डिवाइड किया था, dicotyledons, gymnospermae and monocotyledon. Dicotyledon को फर्दर डिवाइड किया था पॉलीपिटेली, गैमोपिटेली, मोनोक्लेमाइडी। और जिम्नोस्पर्मी हम लोग बीएससी फर्स्ट ईयर में पढ़ चुके हैं और जिम्नोस्पर्मी का एक क्लासिफिकेशन है जो एंगलर एंड प्रेंटल ने दिया है, तो वो भी बच्चों को याद नहीं होता है, तो इसीलिए मैंने उसकी भी ट्रिक ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड कर दी है, तो आप अगर देखना चाहो तो देख सकते हो। एंड जो मोनोकॉटिलिडॉन है उसे किसी भी सब क्लास में नहीं डिवाइड किया गया था, उसे डायरेक्ट सीरीज़ में डिवाइड कर दिया गया था, तो सीरीज़ पर हम लोग बाद में आएंगे। तो आप अभी देखो कि डाइकॉटिलिडॉन को सब क्लासेस में डिवाइड किया गया था, ठीक है। सब क्लासेस कौन सी हैं? Polypetalae, Gamopetalae and Monochlamydeae. Okay, then Polypetalae को फर्दर तीन सीरीज़ में डिवाइड किया गया था, गैमोपिटेली को तीन सीरीज़ में, मोनोक्लेमाइडी को आठ सीरीज़ में और मोनोकॉटिलिडॉन को सेवन सीरीज़ में। ओके, तो एक्चुअली जो सीरीज़ हैं वो तो ऐसे डिवाइड हो गई और फिर उसके बाद से हम लोग जो नॉर्मल जितने उनके ऑर्डर हैं, जितने आप लोगों को याद करने हैं, मैं उतने ही ऑर्डर आपको बताऊंगी, ठीक है। और वही बहुत ज़्यादा हैं, अगर आप उतना भी लिख के चले आओगे तो आपको बहुत ज़्यादा मार्क्स मिल जाएगा। तो because कि मैंने सारे ही सीरीज़ के पहले ही ट्रिक आपको बता चुकी हूँ मैं एक वीडियो में, तो इस वीडियो में मैं आपको सीरीज़ याद करने की ट्रिक नहीं बताऊँगी, ओवरऑल मैं आपको पूरा याद करवा दूँगी। ओके, तो सीरीज़ देखने के लिए आपको मेरी दूसरी वीडियो देखनी पड़ेगी, वो कुछ थोड़ी बहुत मिनट की वीडियो है, तो अगर आप उसे देख लो तो ये आप लोगों के लिए बेस्ट होगा। तो because series के बाद आपको ऑर्डर याद करना है तो ऑर्डर की ट्रिक मैं यहाँ पर आपको बता दूंगी, बट सीरीज़ की मैं फिर से नहीं बताऊंगी क्योंकि As I said previously कि मुझे ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं चाहिए। ओके, तो सीरीज़ की वीडियो आप लोग देख लेना। अब ऑर्डर पे हम लोग आते हैं तो जो थैलेमी फ्लोरी है उसको फर्दर ऑर्डर में डिवाइड किया गया है Ranales, Parietales, Polygonales, Caryophyllales, Guttiferales, Malvales. Disciflorae को फर्दर डिवाइड किया गया है जेरनियल्स, ओलाकेल्स, सेलेस्ट्रेल्स, सेपिनेडेल्स। कैल्सीफ्लोरी को फर्दर डिवाइड किया गया है Rosales, Mitrales, Passiflorales, Physidales and Umbellales. Okay, और अगर कुछ मेरे से प्रोनाउंसिएशन में गलती हो रहा होगा या फिर कुछ स्पेलिंग गलत होगी तो प्लीज़ इग्नोर that, ठीक है। इन फेरी को डिवाइड किया गया है रूबियल्स, एस्टोरेल्स एंड कैम्पेनेल्स। हेट्रोमेरी को डिवाइड किया गया है इरिकेल्स, प्रीम्यूलेल्स, इबिनेल्स। बाइकैर्पलेट को डिवाइड किया गया है जेंटिनेल्स, पॉलीमोनियल्स, पर्सोनियल्स एंड लैमियल्स। ओके, इसके बाद से जो मोनोक्लेमाइडी है एंड मोनोकॉटिलिडोनी है उसके सारे सीरीज़ की मैं आपको ट्रिक बता चुकी हूँ, तो प्लीज़ आप वो वीडियो ज़रूर देख लीजिए। नाउ अब यहाँ पर मैं आपको जल्दी से सारे के सारे ट्रिक बता देती हूँ, नहीं तो आप कहोगे कि पूरी वीडियो में मैंने बस बकवास किया है। ओके, तो बिकॉज कि ये सब जानना ज़रूरी था इसलिए मैंने आपको बताया। तो अब मैं आपको ट्रिक बताती हूँ। तो ट्रिक बताने से पहले मैं आप लोगों को एक कहानी सुनाती हूँ। Actually the trick is the story, तो आपको एक छोटी सी स्टोरी समझनी है, देन आपको पूरा का पूरा Bentham and Hooker as it is याद हो जाएगा। ओके, तो द ट्रिक इज़ कि आप ध्यान से सुनना कि एक लड़का था फैनरो, ठीक है। फैनरो एक लड़के का नाम था जिसकी तीन बहनें थीं। एक को वो दीदी कहता था, दूसरे को जी कहता था और तीसरे को मोटी कहता था। ओके, तो इस ट्रिक से आपको क्या याद हुआ कि फैनरो, फैनरो मीन्स कि फैनरोगैमिया, और तीन दीदी थी उसकी, मीन्स कि तीन डिवीज़न हुआ उसका, मतलब क्लासेस में, तो वो बटे डाइकॉटिलिडॉन मीन्स कि दीदी, gymnospermae that is G and monocotyledon that is मोटी। ओके, अब द नेक्स्ट ट्रिक इज़ कि जो दीदी थी उसकी, उन्हें पोगोमॉन देखना बहुत पसंद था, not Pokemon, that is Pogomon. तो दीदी दैट मीन्स कि डाइकॉटिलिडॉन को फर्दर तीन सब क्लासेस में डिवाइड किया गया, that is Polypetalae, Gamopetalae and Monochlamydeae. Okay, तो ये आपको याद हो गया कि division, classes and sub classes आपको एज इट इज़ याद हो गया, कुछ भी इधर उधर नहीं हुआ, सब कुछ याद हो गया आपको। मैं फिर से रिपीट करती हूँ कि फैनरो नाम का एक लड़का था जिसकी तीन बहनें थीं, एक का नाम था, एक को वो दीदी बोलता था, दूसरे को वो जी बोलता था, तीसरे को मोटी बोलता था। जो उसकी दीदी थी उसे पोगोमॉन देखना बहुत पसंद था। ओके, तो ये आपको मैंने division, class and sub class as it is याद करा दिया। अब हम लोग सीरीज़ की बात करें तो मैंने पहले ही बोला कि आपको सीरीज़ देखना है तो प्लीज़ आप जो दूसरी वीडियो है उसे ज़रूर प्रीफर करें, और मैं उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूंगी, तो सीरीज़ आप वहां से याद कर लेना। तो सबसे पहले हम लोग पॉलीपिटाली की सीरीज़ पढ़ेंगे, देन गैमोपिटाली की सीरीज़ पढ़ेंगे, और उसके बाद जो गैमोपिटाली के बाद मोनोक्लेमाइडी है और मोनोकॉटिलिडॉन है उनकी सीरीज़ के मैं पहले ही वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, तो वो आप ज़रूर देख लेना। ओके, तो नाउ जो थैलेमी फ्लोरी है उनके ऑर्डर की बात करते हैं हम लोग, ठीक है। तो ऑर्डर में मैंने आपको बताया कि थैलेमी फ्लोरी में ऑर्डर आते हैं Ranales, Parietales, Polygoniales, Caryophyllales, Guttiferales and Malvales. तो प्लीज़ थोड़ा सा फ़नी होगा तो ठीक है, हंस भी लेना, कोई दिक्कत नहीं है, बट याद कर लेना, ठीक है। तो इसका ट्रिक ये है कि थाली में राधा पानी पीकर गुलाटी मार रही है। ओके, ठीक है, <laughs> मुझे आपको हंसी आ रही होगी, ठीक है, बट ओके, यही ट्रिक है कि थाली में राधा पानी पीकर गुलाटी मार रही है। That is थाली means Thalamiflorae, Radha means Ranales, पानी means Parietales, P means Polygonales, car means Caryophyllene, Gulati means Guttiferales और मार मीन्स मॉलवेल्स। ओके, तो I hope कि आपको ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। नाउ अगर हम लोग series two that is Disciflorae की बात करें तो डिस्कीफ्लोरी में कितने ऑर्डर्स आते हैं आप लोगों के लेवल के लिए मैं वो बता देती हूँ कि डिस्को में घर और क्लास सपना है। मीन्स कि डिस्को में ही हमारा अगर घर और क्लास हो जाता कितना अच्छा होता ना, बट ये एक सपना ही बन चुका है, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। तो सेम वही लाइन है, डिस्को में घर और क्लास एक सपना है। तो डिस्को मीन्स कि डिस्की फ्लोरी, घर मीन्स कि जर्नियल्स, और मीन्स कि ओलाकेल्स, क्लास मीन्स कि आप थोड़ा सा एब्रीवेट करो तो सिलेस और क्लास थोड़ा सा मिल रहा है, तो सिलेस्ट्रेल्स, और सपना मीन्स कि सेपिनाडेल्स। तो this is about Disciflorae. And the, uh, third series is Calyciflorae. तो कैल्सीफ्लोरी को याद करने के लिए जो ट्रिक है वो है, क्या रोमियो के पास फाइबर अम्ब्रेला होगी? मीन्स रोमियो के पास क्या फाइबर अम्ब्रेला थी, मतलब ये क्वेश्चन पूछना है। तो क्या मीन्स की कैल्सीफ्लोरी एंड रो मीन्स की रोजेल्स और मेयो मीन्स की मिरिट्रेल्स मीन्स की रोमियो, और पास पैसिफ्लोरेल्स, फाइबर फिस्कोइडेल्स और अम्ब्रेला मीन्स की अम्ब्रेल्स। ओके, तो दिस इज़ अबाउट कैल्सीफ्लोरी। और मैंने थैलेमीफ्लोरी, डिस्कीफ्लोरी, कैल्सीफ्लोरी ये सारे ही, अ, सेंटेंस के आगे इसलिए जोड़ दिए हैं कि आपको कन्फ्यूज़न ना हो कि कौन सा ऑर्डर किस सीरीज़ का है। Okay, so now we will gonna talk about the Gamopetalae. तो गैमोपिटैली में तीन सीरीज़ आती हैं, जैसे कि पॉलीपिटैली में तीन सीरीज़ थी, थैलेमीफ्लोरी, डिस्कीफ्लोरी, कैल्सीफ्लोरी। तो I hope कि आपको याद हो गया होगा, और नहीं भी याद हुआ तो कोई दिक्कत नहीं है, आप स्क्रीनशॉट लेकर के रख लो और बार-बार उसे देखना, आपको याद हो जाएगा, ठीक है। तो क्योंकि जो नॉर्मल वर्ड होते हैं ना, जो आप डेली यूज़ करते हो, वो बहुत ज़्यादा कैप्चर हो जाते हैं, बहुत जल्दी कैप्चर होते हैं, बट ये जो बायोलॉजिकल टर्म है ना, वो कैप्चर नहीं हो पाता है। तो जब आप बार-बार देखोगे, दो दिन भी अगर लगातार देख लोगे ना, तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है। तो अब गैमोपिटैली में तीन सीरीज़ है, इनफेरी, हेट्रोमेरी और बाइकार्पेलेट। तो इनफेरी को आप कैसे याद करोगे, तो इन्फीरियर रेस, ओके, आपको याद करना है इन्फीरियर रेस। तो इन्फीरियर मीन्स कि इन्फेरी, और रेस का आर रूबियल्स, ए का एस्टोरेल्स एंड सी का कैम्पेनियल्स। तो याद हो गया ना, कितना ईजी था ना। तो इन्फे-, इन्फीरियर रेस और ई को आप इग्नोर कर देना। Then हेट्रोमेरी है, तो हेट्रोमेरी में आपको याद करना है here is the prime minister, means कि यहाँ है प्राइम मिनिस्टर। तो एच जो है वो हेट्रोमेरी साइन करेगा, ई आर ई जो है वो एरिकेल साइन करेगा एंड प्राइम का पी आर आई एम जो है वो प्रीम्यूलेल्स करेगा, मीन्स वो सिंबल है उसका, और ई जो है वो इबनेल्स। तो तीन इसके भी ऑर्डर थे, तीन ऊपर भी ऑर्डर थे। तो I think कि आप लोगों को ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगेगा, बट आप बिलीव करो कि जब आप बहुत ही शांत मन से इसको पढ़ोगे ना तो आपको Bentham and Hooker के रियल क्लासिफिकेशन से ना ये जो मेरा ट्रिक बताया हुआ है ना ये बहुत ईजी लगेगा। जब आप सीरियसली पढ़ने जाओगे और परेशान होगे कि मैं कैसे इसे याद करूं, तब आपको मेरी ये ट्रिक बहुत ईजी लगेगी। तो प्लीज़ ज़रूर इसे याद कर लेना। कि अगर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप दो दिन में नहीं तीन दिन में याद करो, चार दिन में याद करो, कौन सा आप पूरे साल है आपके पास याद करने के लिए। ऐसा थोड़ी है कि आप आज याद कर रहे हो कल पेपर जा कर के दोगे। तो इसीलिए अगर कॉम्प्लिकेटेड है भी तो टाइम भी तो बहुत ज़्यादा है ना, पाँच दिन में याद करो, छः दिन में याद करो, क्या ही जा रहा है, ठीक है। नाउ अब हम लोग सीरीज थर्ड की बात करेंगे, बाइकार्पेलेट। तो बाइकार्पेलेट का जो ट्रिक है वो ये है कि जो बेनी था ना, बेनी आप लोग पिक्चर देखे होंगे, उसमें एक लड़का था बेनी, रणबीर कपूर की शायद वो फिल्म थी। तो बेनी गन की पोल पर्सनल होती है, मतलब कि गन का पोल कैसे कोई खोल सकता है, मतलब, ठीक है। तो the trick is कि जो बेनी है उसको उसकी दोस्त बोल रही है कि बेनी गन की पोल पर्सनल होती है। तो बेनी मीन्स की बाइकार्पेलेट, गन मीन्स की जेनिटेल्स, पोल मीन्स की पोलमोनियल्स, पर्सनल का P E R S O N जो है वो पर्सनेल्स, और जो लास्ट का एल है वो लैमियल्स। तो I hope कि आपको ये सब कुछ समझ में आ गया होगा। नाउ अब मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाली हूँ कि जो BSc2ndyear है उसमें आपको कितनी फैमिली याद करनी है, वो मतलब कितनी फैमिलीज़ के बारे में पढ़ना है और आपको रटना है, वो मैं आपको सब बता देती हूँ। तो टोटल bsc2ndyear में बाईस फैमिली होती है टेक्सोनॉमी में, तो मैं उस सबके नाम बता देती हूँ और will make your study easy. तो सबसे पहला जो फैमिली है वो है Ranunculaceae, second one is Papaveraceae, third one is Brassicaceae, fourth one is Capparidaceae, fifth one is Caryophyllaceae, sixth one is Malvaceae, seventh one is Rutaceae, eighth one is Asteraceae, ninth one is Asclepiadaceae, tenth one is Apocynaceae, eleventh one is Scrophulariaceae, twelfth one is Acanthaceae, thirteenth one is Labiatae, fourteenth one is Verbenaceae, fifteenth one is Cucurbitaceae, sixteenth one is Poaceae और it is also called as, uh, Gramineae, and the seventeenth one is Palmae, eighteenth one is Liliaceae, nineteenth one is Amaranthaceae and twentieth one is Musaceae, twenty one one is Rubiaceae and twenty second one is Euphorbiaceae. So इतनी सारी फैमिलीज़ के बारे में आपको याद करना है और टेंशन नहीं लो, अगर आप कमेंट करते हो, ठीक है, अगर आप कमेंट करते हो तो मैं जेन्युइनली बता रही हूँ ना, मैं ये आप लोगों के लिए इतना ईजी बना दूंगी टेक्सोनॉमी कि आप भी सोचोगे कि मैं आप मेरी तारीफ़ करोगे, <laughs> ठीक है। तो इसीलिए अगर आपको चाहिए तो प्लीज़ आप कमेंट करना, मैं इन सभी की ट्रिक आपको ज़रूर बताऊंगी, इन सारे फैमिली को आपको किस तरीके से याद करना है मैं वो सब कुछ आपको बताऊंगी और बहुत अच्छे से ट्रिक भी आपको प्रोवाइड करूंगी। तो प्लीज़ सीरीज़ वाली वीडियो देख लेना, because उसके बिना अधूरा है Bentham and Hooker classification. और इस वीडियो में मैंने आपको सब कुछ याद करा ही दिया। तो एक तरफ अपना मोबाइल रखना, एक तरफ Bentham and Hooker का क्लासिफिकेशन रखना, आपको एज इट इज़ सब कुछ याद हो जाएगा। एंड बिकॉज कि ये वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है तो इसलिए मैं मेरिट एंड डीमेरिट जो है वो अगली वीडियो में बताऊंगी। सो मेरिट एंड डीमेरिट देखने के लिए प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना एंड कमेंट जरूर करना, बिकॉज इट मोटिवेट मी। बार बार बोलती हूँ कमेंट करना, because really it motivate me. And yes, आप बताना कि आप कहाँ से हो, ठीक है। तो प्लीज़ इस कमेंट में ज़रूर बताना कि आप कहाँ से हो, मुझे जानना है कि <laughs> कहाँ कहाँ तक मेरी वीडियो पहुँच रही है और किसकी किसकी मैं हेल्प कर पा रही हूँ। तो ठीक है, मेरिट एंड डीमेरिट हम दूसरे वीडियो में पढ़ते हैं और होल मुझे लगता है कि आपको याद हो गया होगा, और कमेंट करना और भी फैमिलीज़ पढ़ने के लिए। आपको अगर किसी भी सब्जेक्ट में, मीन्स कि सेकेंड ईयर हो या फर्स्ट ईयर हो, अगर आपको किसी भी टॉपिक में कोई भी प्रॉब्लम है ना, तो उस टॉपिक का नाम आप बस कमेंट कर देना, मैं उस टॉपिक को मीन्स उस टॉपिक को बहुत ही ज़्यादा ईजी बना करके मैं वीडियो अपलोड करूँगी, बिकॉज कि बहुत सारे टॉपिक होते हैं जो बच्चों को ईजिली समझ में नहीं आता है। And this is not my personal study channel, it is like I want to share my study with you all, okay. क्योंकि मुझे बहुत, अ, ट्रिक बनाने का आदत है और मैं स्टडी को बहुत ही ज़्यादा ईजी वे में लेके चलती हूँ, तो इसीलिए बस आप लोगों को भी वही फील कराना चाहती हूँ कि आप भी ईजी लो इस चीज़ को। तो please be with me and subscribe my channel and thank you for watching the video. See you soon, bye bye.